पीश्याम अमरिका टेकनोलोजी में जापान सबते पहला मेरी राम राम मापे लिखी है और दो इसमें ट्रिव इवेंट है उन से इंस्पायर हो के तो सुनिए गद्यान से मुझे चोट लगने पर मुझसे ज्यादा रोती है अपने इस्षे का भी खिला दे मुझे खुद भूखास होती है और बाप पर से जब गुस्षा करके तो डाल उसी की होती है आखिर मा तो मा उती है एक सची गटना है इसमें कि मेरी डूटी लगी हुई थी कहीं पर तो हम चत की टीन की चत के नीचे खड़े हुए थे तो इतनी तेज बारिश वरांदी ओले आ रहे थे अमेर लग रहा कहीं चत गिरना जाए लेकिन कुछी दूर वहां पर एक टटीरी थी वो बारिश गुजर चत के नीचे डरा रही थी तेज आंधी बारिश बिजलिया में चत के नीचे डरा रही थी वहीं कुछ दूर खुली चत के नीचे एक टटीरी अपने अंडों को बचा रही थी आंधी तुफान ओले बारिश उसे इला तक नहीं पा रही थी किस मिट्टी का बनाया तुने उ मा के प्यार की एक और दास्ता सुनाता हूं दिल में लहरे दोडेंगी चलो सुनाता हूं एक बेटा अपनी मा को दारू पीकर रोज पीटता था गालिया देता उसे बाल पकड़कर उसके गली में गसीटता था मारते मारते गिर जाता तो उसे खुद उठाती थी मेरा बेटा ठक गया होगा उसके पैर दबाती थी आज भी उसको सुलाने के बाद खुद सोती है आखिर मा तो मा उती है साथ जनम में तो मुम्की नहीं के तेरा करद चुका पाऊंगा एक जनम नहीं मा अर जनम तेरा बेटा बनना चाऊंगा मुझे पता है तू अर जनम में मुझे अपना लेगी मेरी गलतियों पे मुझे डाट कर गले से लगा लेगी अमित भस इतना ही जान पाया है मा की कोई प्रीबाशा नहीं होती है आखिर मा नमतम नमतलबी तो पूरा जमाना है मा जता देती है पर उसके दिल में भी तो प्यार का खजाना आ है किसी ने मुझे से पूछा कि दुणिया का सब से मुश्किल काम तो मैंने बोल दिया बाप को गले लगाना है